है रो दोस्तों नेचर्स ब्यूटी चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं दाल मखनी बनाऊंगी और आपको भी दिखाऊंगी कि मैं दाल मखनी कैसे बनाती हूं तो चलि अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं दाल मखनी बनाने के लिए एक कटोरी काली उरत की दाल आधी कटोरी चनी की दाल और एक मुठी राजमा को राद बर पानी में भी हो दिजिए और सुबह उसका पानी साफ करके प्रिसर कूकर में टांसफर कर लेजिए डालूंगी एक छोटा सल प्याच का टुकड़ा और सारे खड़े गरम मसाले इसमें मैंने लिया है दाल चीनी एक बड़ी इलाइची एक छोटी इलाइची और लॉंग और तेश पत्ता और आपका एक चमच जीरा और दो रसून की कलिया और थोड़े से मैंने अध्रक को ब और नमक जादा नहीं थोड़ा सब नमक थोड़ा से रेट चिली बाॉडर बस इतना डाल के आपको जितना मेरे डाल लिया समझ लेजे थोड़ा सा पानी जादा लेके इसको प्रेसर कूकर करना है आप 7-4 से या लेके इसको धीविदी मियांच पर पकाना है जबते कि आपक जब तक आपका दाल पूरा अच्छा से गल ना जाए जो आपके दाल मकनी को काफी अच्छा टेक्चटिर देगा और इधर मैंने की लिए sweaty g Arts on की कलियों को 26 मिर्ची और यह बड़े साइस प्यास को भी मैंने बारी काट लिए 4-5 लसुन की कलियों को बारी काट लिया है कुछ हरी मिर्ची को भी मैंने 4-5 हरी मिर्ची को बारी काट लिया और एक बड़े साइस के प्यास को भी मैंने बारी काट लिया यह तड़के में यूज होगा अदरक मैंने प्रिसर कुकर में डाल दिया इसलिए अदरक डालने के कश्मीदी लाल मिच बस आपको दल तड़का बनाने दाल मखनी बनाने के लिए इतने ही समानों के ज़रत होती है क्रीम नहीं है तो मलाई ले लीजिए मेरे पास क्रीम और मलाई दोनों नहीं है तो आपके पास जो भी अवलेवन हो आप वह यूज कर सकते हो कि माटर को मिक्सी में ब्लेंड लिया है अब में दुसरे पैन में थोड़ा सा घीर डाली है उसमें थोड़ा सा आपका जीरा डाल के सो क्राकल होने को वेट कर रहे हूं पीं के बाएक में बारी कटा हुआ लस्ण डाल रहे हूं लफुन को बल्गा को कॉटे करूंगी फिर मैं डाल दें हूं बारी कटा हुआ प्याज प्याज को मैं हल्का साफ्राइ करूंगी प्याज जल्दी गिल जाए उसके लिए थोड़ा सब्सक्री सॉल्ट दा दिए दाल मगनी थोड़ी से मीठे मीठे थोड़ी थोड़ी फ्लेवर होता है तो मैं थोड़ा सब्सक्री डाल दें हुआ ज़ाज दाल दें हुआ ज़ाज में दाल दें हरी मिर्थी बारी कटी भी हरी मिर्थी अब इसको तोड़ा सब फ्राइ करूंगी दो से तीन मिनट तर तो अगर आपको बटर में भी बना सकते हैं? यहां पर मेरा प्याज भी फ्राइब हो गया है अब मैसे डाली टमाटर की प्यूरिट प्यूरिट तो प्यूरिय नमक के बाद अधा प्यूरिट के बाद याद यहां जाए हो जाये अधा नमक कम हो जाएक ज्यादा हो जाए है ज्यादा सबस्कैनल 1 गषाशरो थोड़ी सी हलदी सबस्कैनल सा गरम-मसाला अब इसको अच्छे से आप फ्राई कर लिए श्रावալ कर लीजेे अलमुस्सreck ही चूपनीट एसका साहला मसाला मता निए को harsh जाए आप की टमाटर भी उवल जाए अच्छे से हम लिए है यह टमाटन ना सारे मसाली अच्छे से फ्राइ हो गाय है धार बबल सार है इस पर अब थोड़ा सो और अ उख़ाय करने के बात मैं इसमें आपका जूच डालोंगे अगर आपके पास मलाई हो तो आप मलाई दाल दीजे अगर आपके पास रेटी मेट वाली पैट अमूल की तो भी आप डा सकते हैं अगर आके पास कुछ नहीं है तो आप दूस भी यूज़ कर सकते हैं मैं दूस दूस कर रही है उतने दाल मखनी लह चब बनते ही जब बहुत जादा बहुत बइल करते रोगय करते ही जो तो आपका बॉल करें कर दो, है तो आप कादोyttी बहुत बयून होने लगती आपने बता का यस् emphasis बग आफ्चंट कौक और आफ की अच्छी बनीलिट Д republican लाही च्टीह दो नी बशम susceptible cameras तोड़ा सा अब मैं दूर डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर ले रहे हूँ अब दूर डालने से आपका क्रीमी सा टेक्चर आजाएगा अब मैं इस मीटे वापके दाल रुबारे दे मैं उसे ट्रांस्पेर कर देगें पतीरे से अब इसे अच्छे से मिक्स करके इसे उबालोंगी पांसे दस मिनिक तक धीनी आज पर अब मैं इसमें तड़का लगाँगी तो मैंने एक पैन में थोड़ा सा घी डाला है अब इसमें थोड़ा से कसमेजी लालमेज मेरा खी गरम हो गया है अब इसमें थोड़ा सा कस्मीरी लाल मिंच या आप ये portion को आप स्कीप भी कर सकते हैं चाहे तो बस ताल मखनी बना क्यों ताल लीजिए रेडी हो जाएगा पर अगर आपको इस्टा तड़का देना है कोई केस्ट आ रहा है तो आप लाल मिंच को अच दाल तड़का के ऊपर इसको करके गार्निश कर दो लें किता खुप्सूरो सा कलर आ गया है अब मैं इसके ऊपर फोड़ा सा धनिया पत्ता गार्निशिंग कर देते हैं मेरी दाल मखनी बनके तयार है आप भी एक बार जरूर ट्राइ करना बताना मुझे कैसा बना ये जो मै चाहो तो इसकीब कर सकता है कर रेगुलर खाना है तो इसकीब कर दो वरना कमानों जे कभी कोई गेश्ट आ रहा है तो अच्छा आपको प्रेजेंटेशन देना है तो यह आप उपर से डाल के सर्फ कर सकते हैं तो काफी खुबसूरत लगता है देखने में I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो फिर आपसे मिलते हैं नेक्स वीडियो पर नई रेसिपिक के साथ तक तक के लिए बाई टेक केर